तो गाइस आप में से बहुत सारे लोगों के पास डिफरेंट डिफरेंट बैंक का डिफरेंट डिफरेंट CREDIT CARD होगा। जैसा कि अभी आप लोग देख पा रहे हैं कि मेरे पास ये अमेजन पे का आईसीआईसीआई का CREDIT CARD है और इस CREDIT CARD से कुछ दिन पहले मैंने एक टेन थाउजेंड का सामान को परचेस किया था। अब मेरे पास अभी पैसा नहीं है तो मैं इसको क्या करूंगा कि EMI में CONVERT करके उसको मैं किस्तों में चुट्टा कर दूंगा। इसके बाद आपको यहाँ पर EMI के लिए इंटरवल भी दिया जाता है कि आपको एक साल के लिए करना है कि आपको डेढ़ साल के लिए करना है, ठीक है। तो आज के दोस्तों इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर में हम लोग एक पूरा डिटेल को देखने वाले हैं कि कोई भी सामान को अगर आप लोग परचेस करते हैं उस अमाउंट को EMI में किस तरह से CONVERT करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आपके पास जिस बैंक का CREDIT CARD है उसका सबसे पहले आपको क्या करना है, एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर लेना है। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे पास है आईसीआईसीआई बैंक का, तो मैं आई मोबाइल पे को ओपन कर लेता हूँ। और सबसे पहले आपको यहाँ पर पूछा जाएगा enter four digit login pin, तो आपको लॉगिन पिन बना लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका चार डिजिट का जो पिन है वो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। मैं अपने केस में इसको इंटर करके लॉगिन हो लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लॉगिन हो चुका हूँ और सबसे पहले मेरे पास ये कार्ड नंबर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। उसके बाद अगर हम लोग चलते हैं यहाँ पर चेक बैलेंस पे, तो देखिए मेरा अभी ड्यू कितना दिखा रहा है, नौ हज़ार सात सौ सत्ताईस रुपया। अगर मैं इसको यहाँ पर पे करता हूँ तो अभी ये मुझे पे करना है, लेकिन मुझे ये EMI में CONVERT करना है और उसको मुझे मंथली में पे करना है। इसके बाद सबसे पहले हम लोग चले जाते हैं यहाँ पर मैनेज कार्ड्स में, और मैनेज कार्ड्स में जाने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ लेटेस्ट बिल में। तो देखिए मेरा यहाँ पर टोटल क्रेडिट लिमिट दिया गया है एटी थाउजेंड का, यानी कि अस्सी हज़ार का, और मेरा यहाँ पर करंट आउटस्टैंडिंग दिखा रहा है नौ हज़ार सात सौ सत्ताईस रुपया। तो फिलहाल मेरे पास अभी पैसा नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं EMI में CONVERT करके इसको मैं किस्तों में चुट्टा कर दूंगा। अब यहाँ से सबसे पहले मुझे यहाँ से बैक चले जाना है और बैक चले जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा CONVERT टू EMI. अब CONVERT टू EMI में जैसे हम लोग करेंगे तो आप लोग जिस ट्रांजेक्शन को CONVERT करना चाहते हैं उसको सबसे पहले सेलेक्ट कर लीजिए। अब मैं यहाँ से पेटीएम कर लेता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर नौ हज़ार सात सौ अठारह रुपया मुझे EMI में CONVERT करना है। और उसके बाद आपको नीचे में दिख रहा होगा CONVERT टू EMI. जैसे ही हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ प्रोसेसिंग चार्ज वगैरह भी लगेगा, जैसे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे लग रहा है सोलह परसेंट, उसके बाद प्रोसेसिंग फी लग रहा है दो परसेंट यानी कि एक सौ चौरानवे रुपया, उसके बाद प्रो प्रोसेसिंग फी लग रहा है मुझे तीन परसेंट, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पर सेलेक्ट EMI टेन्योर दिया हुआ कि आपको कितने महीने के लिए करना है। यहाँ सबसे कम जो है तीन महीना, उसके बाद छः महीना, फिर नौ महीना, फिर बारह महीना, फिर अठारह, फिर चौबीस, ठीक है। अगर हम लोग चौबीस करते हैं तो आपको यहाँ पर जो टोटल EMI लगेगा मंथली में वो यहाँ आपको चार सौ पचहत्तर रुपया लगेगा। तो मुझे इतना दिन के लिए नहीं करना है, मैं यहाँ से करता हूँ बारह महीने के लिए, और बारह महीने के करते हैं तो मुझे यहाँ पर आठ सौ इक्यासी पॉइंट सतहत्तर रुपया लगेगा। इसके बाद मैं यहाँ से कर देता हूँ इस पे क्लिक और I have read term and condition और CONVERT एंड सॉरी कंफर्म एंड कन्वर्ट। तो सिंपली हम लोग कंफर्म एंड कन्वर्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ कॉन्ग्रेचुलेसन करके आ चुका है और मेरा यहाँ पर ट्रांजेक्शन अमाउंट सिलेक्टेड नौ हज़ार सात सौ अठारह रुपया, ट्रांजेक्शन अमाउंट कन्वर्टेड नौ हज़ार सात सौ अठारह रुपया, EMI टेन्योर कितना दिया है बारह महीने के लिए, और यहाँ से मेरा हो चुका है। और यहाँ से मैं चले जाता हूँ गो बैक। कुछ भी दोस्तों दिक्कत आती है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को भी SCRIBE कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई टॉपिक के साथ। अभी तक के दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।